आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत बहुत टेस्टी, सुपर Soft, fluffy, जालीदार, स्पंजी ढोकला। इस ढोकले को बनाएँगे हम बिना साइट्रिक एसिड के, बिना सोडे के, बिना बेकिंग पाउडर के। तब भी हमारा ढोकला इतना Soft, स्पंजी, जालीदार हलवाई स्टाइल बनकर तैयार होगा। इस ढोकले को बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी बनेगा। जब कभी भी आपके घर कोई अचानक मेहमान आ जाए तो मात्र पंद्रह मिनट में इस तरह का ढोकला आप आसानी से बना सकते हैं। इस ढोकले को बनाना आसान है, खाने में बहुत ही टेस्टी। हेलो फ्रेंड्स, हम हमारे best kitchen recipes में आपका स्वागत करते हैं। चलिए अब ढोकला बनाना स्टार्ट करते हैं। डेढ़ कप बेसन लिया है, बेसन हमें बारीक वाला लेना है और इसे हम अच्छे से छान लेंगे ताकि बेसन के अंदर किसी भी तरह का कोई लम्स न रहे। और बेसन को छानेंगे तो इसके अंदर हवा भर जाएगी और जो ढोकला हमारा बनेगा एकदम Soft स्पंजी बनकर तैयार होगा। बेसन छान कर तैयार कर लिया है और अब हम डालेंगे इसके अंदर वन टीस्पून नमक। नमक और बेसन को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब हमने डेढ़ कप बेसन लिया था तो डेढ़ कप हम डेढ़ कप से आधा डालेंगे दही। दही हमें खट्टे वाला लेना है और आप आपके घर में किसी भी कप या कटोरी से मेज़रमेंट कर सकते हैं। जितना दही डालेंगे उतना ही हम पानी डालेंगे। डेढ़ कप बेसन और उससे आधा दही और दही के बराबर पानी। और इसे अच्छे से फेंट लिया तीन मिनट तक। और अब हम डालेंगे इसके अंदर दो टेबल स्पून शक्कर और एक टेबल स्पून डालेंगे लेमन जूस और दो टेबल स्पून डालेंगे हम तेल। और अब डालेंगे हल्दी। अब हल्दी डालने में खास ध्यान रखना है कि सिर्फ हल्दी थोड़ी सी डालना है, यानी वन पिंच इतनी हल्दी। अगर हल्दी ज़्यादा डाल देंगे तो जो ढोकला बनेगा उसके ऊपर डॉट्स डॉट्स आएँगे और बिल्कुल हलवाई जैसा ढोकला नहीं बनेगा। और हमें बनाना हलवाई स्टाइल और इसे अच्छे से एक ही डायरेक्शन में लगातार चलाते हुए फेंटना है। एक ही डायरेक्शन में फेंटेंगे तभी हमारा ढोकला का बैटर परफेक्ट बनेगा। और इसे देखिए पाँच सात मिनट हमने अच्छे से फेंट लिया है और इस तरह से ढोकले का बैटर परफेक्ट बनकर तैयार होगा। एकदम हल्का हो जाए तब तक हमें लगातार चलाते हुए फेंटना है। परफेक्ट मेजरमेंट के साथ परफेक्ट तरीके से आज हम बनाएँगे ढोकला। अब इसे हम ढककर रख देंगे तीस मिनट के लिए। अगर आपके पास समय ज़्यादा है तो इसे एक घंटे के लिए भी सेट होने के लिए रख सकते हैं। अब हम बनाएँगे आज ढोकला जो केक टिन आता है ना, केक पॉट के अंदर बना रहे हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप थाली, पतीली या रोटी के डिब्बे में भी आप ढोकले को बना सकते हैं। और इसको मैंने अच्छे से ग्रीस कर लिया है और देखिए तीस मिनट हो चुके हैं। अब हम बैटर को चेक कर लेते हैं और देखने से ही पता चल रहा होगा कि थोड़ा बैटर और भी हल्का फ्लफी दिखने लगा है। उसे अब अच्छे से दो मिनट तक और फेंटना है हमें। और जब भी फेंटे एक ही डायरेक्शन में फेंटे और इस बात का ध्यान रखें कि इसमें लम्स न रहे। अब मैंने एक स्टीमर में पानी गर्म होने के लिए रख दिया है और अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप पतीली या कढ़ाई में भी बना सकते हैं। अब हम स्पंजी ढोकला बनाने के लिए डाल रहे हैं एक पाउच इनो फ्रूट सॉल्ट की, ये लेमन फ्लेवर की है। इसी से जो ढोकला बनेगा ना, आज एकदम Soft जालीदार बनकर तैयार होगा। और इसको एक्टिवेट करने के लिए मैंने डाला है एक टेबल स्पून इनो के ऊपर पानी और इसे अच्छे से 30 सेकंड के लिए हमें फेंटना है। और अब हमें ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है। और अगर आपको पानी कम लगता है तो आप पहले ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरा बैटर बिल्कुल परफेक्ट है और मैं इसे एक पॉट के अंदर ट्रांसफ़र कर लूँगी और इसे हल्का सा टेप कर लूँगी। अब फटाफट से हम चलते हैं गैस की तरफ। और स्टीमर में पानी अच्छे से गर्म हो गया था, मैंने एक रिंग रखी हुई थी और इसे कवर कर कर हाई फ्लेम पर हम 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 18 से 20 मिनट के बीच में हमें इसे खोलकर नहीं देखना है, नहीं तो जो ढोकला बनेगा ना वो पिचक जाएगा। 20 मिनट हो चुके हैं और मैं ढोकले को चेक करती हूँ। देखिए, देखने से ही पता चला, कुछ बोलने की ज़रूरत ही नहीं है कि कितना Soft और स्पंजी ढोकला बनकर तैयार हुआ है। और अब हम इसे निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब जल्दीबाजी नहीं करना निकालने में। देखिए, अभी इसे किनारे छोड़ दी, लेकिन अभी हम नहीं निकालेंगे। अब हम तड़का तैयार कर लेते हैं। एक पैन लिया, इसके अंदर डाला है एक टेबल स्पून तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम डालेंगे एक टीस्पून राई। राई चटकने लगी है। अब वन फोर टी स्पून डाला है हींग। हींग जरूर डालें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। दस बारह डाले हैं कड़ी पत्ता, तीन डाली है हरी मिर्च लंबाई में काट कर डाली, जैसे हलवाई लोग डालते हैं ना उसी तरह से अच्छे से चला ले। अब हम डालेंगे इसके अंदर आधा कप पानी, क्योंकि हम बना रहे जूसी एकदम Soft हलवाई जैसा ढोकला। और पानी में जब बॉईल आ जाएगा, अच्छे से पानी उबल जाएगा, तब हम डालेंगे दो टेबल स्पून शक्कर और एक टेबल स्पून डालेंगे नींबू का रस और अच्छे से इसमें उबाल आने देंगे। पानी अच्छा से उबल जाएगा तब हम गैस को बंद कर देंगे और तड़के को होने देंगे ठंडा। और ये देखिए हमारा ढोकला हो गया ठंडा और देख, देखने से ही पता चला होगा ना कितना परफेक्ट है कि किनारे भी छोड़ दिए, फिर भी मैंने हल्का सा छुरी से कर लिया। अब हम इसे निकाल लेंगे, एक प्लेट के ऊपर इस तरह से पलट देंगे और हल्की सी ऐसी थपथपी दे देंगे। और ये देखिए कितनी आसानी से ढोकला निकल कर गया, बिल्कुल परफेक्ट ढोकला बना है। देखने से ही पता चला कितना Soft और स्पंजी ढोकला बनकर तैयार हुआ। अब ठंडा होने के बाद ही हम इसके पीस करेंगे। और मैं बड़े बड़े पीस कर रही हूँ, जैसे हलवाई की दुकान से लाते हैं ना बड़े बड़े पीस, उसी तरीके के। और ये स्क्वायर शेप में मैंने पीस कर लिए हैं। कुछ बोलने की भी ज़रूरत नहीं कि मेरा ढोकला किस तरह से मैंने बनाकर तैयार किया है। और स्पंजी जो ढोकला बनाने के लिए मैंने आज डाला है इनो फ्रूट साल्ट, किसी भी तरह के कोई भी सोडा बेकिंग पाउडर नहीं डाला। और देखिए कितना स्पंजी ढोकला बनकर तैयार हुआ। अब हम बनाते हैं चटनी। एक ग्राइंडर जार लिया है और इसके अंदर डाला मुट्ठी भर मैंने हरा धनिया, तीन हरी मिर्च डाल दी है, एक इंच अदरक का टुकड़ा, नमक डाला है स्वाद के अनुसार, एक टेबल स्पून डाला है नींबू का रस। और अब डाला है मैंने इसके अंदर एक टेबल स्पून पानी और थोड़ा सा डाले ढोकले के जो नीचे का था ना कतरन, वो डाल दी है और इसे अच्छे से पीस लिया। और ये देखिए मेरी हरी चटनी चटपटी सी चटाकेदार बनकर तैयार है। कितनी परफेक्ट चटनी बनी और कितना बढ़िया कलर आया। इसे मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब हम तड़के को चेक कर लेते हैं, तड़का भी ठंडा हो गया है। अब ठंडे ठंडे ढोकले के ऊपर डालेंगे हम ठंडा हल्का गुनगुना तड़का और इस तरह से चम्मच से डाल दे, इसे एक थाली के अंदर डालें ताकि एकदम हमारा जो ये रहेगा ना स्पंजी ढोकला जूसी जूसी बनेगा। और इस तरह से सारे तड़के को मैंने डाल दिया है और देखने से पता चला ना परफेक्ट ढोकला बनकर तैयार है। इसे मैंने किसी भी तरह से कोई गार्निशिंग नहीं की है। कितना सुंदर ढोकला बनकर तैयार हो। आप चाहे तो हरे धनिए से इसकी गार्निशिंग कर सकते हैं। और देखिए कितना जूसी हमारा ढोकला बनकर तैयार हुआ, एकदम जालीदार। और इसे मैंने हरी चटनी के साथ सर्व किया है और इसी के साथ ये ढोकला ज़्यादा अच्छा लगता है। वो बहुत ही खाने में मज़ेदार ढोकला बनकर तैयार हुआ है। जब कभी भी आपको हल्की फुल्की भूख लगे, अचानक से कोई मेहमान आ जाए तो इस तरह से आप ढोकला बनाकर खा सकते हो और मेहमानों को खिला सकते हैं। यकीन मानिए कि परफेक्ट मेज़रमेंट के साथ परफेक्ट ढोकला बनकर तैयार होगा और जिस किसी को भी खिलाएँगे वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो आप मेरे बताए हुए तरीके से एक बार ढोकला ज़रूर बनाकर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरी मज़ेदार से आने वाली रेसिपी आपको मिलती रहे। फिर मिलती हूँ मैं नई रेसिपी के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।